हे गाज स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल मूवी जड़्डा में और आज मैं बात करने वाला हूँ देवरा पार्ट वन के ग्लिम्स की उसका जो है ग्लिम्स आ चुका है यानि कि कहतो टीजर जो है एक मिनट उनी सेकंड का आ चुका है वीडियो तो यार क नहीं एक्सपेक्टेशन नहीं कियोगी जिस तरह से इसमें पाइरेट्स दिखाए गए हैं और वो ओसन पर जिस तरह से कबजा कर रहे हैं वो देखना लायक ऐसा बोलेवुड के अंदर और पूरी इंडियन सिनेमा इंडस्ट्रीम आज तक कभी हुआ ही निये बाई चुकि ऐसा तो हमें पाइरेट्स ओप दी केरवियन मूवी में देखने को मिले था जिसमें जोनिल डैप जो है दिखाये गए थे और वहोती उन्होंने जवर्जस अपने काम किया था लेकिन अभी इस तरह का बोलेवुड में कॉंटेंट तो आज तक बनी ही नहीं पाया है जिस तरह कि इसमें स्टोरी टाइमलाइन जो है साब कुछ एक सिरे से दिखाया जा रहा है और सबसे बेस्ट सेंज जो अभी तक का इसमें दिखाया गया है कि वो चांद को जो रंगते हुए दिखा दिया है ना कून से वो अभी तक का रोंगते खड़े करने वाला सीन हाई दे रही है इस मूवी के अंदर लग रहा है यह बिलकुत छप पर फार देने वाली है और अभी तक की बेस्ट मूवी होने वाली है क्योंकि इससे पहले जितनी भी आईती हो सकता है कि यह उनसे उपर जरूर निकल जाए क्योंकि आगे आने वाले टाइम में जो है टेक लिखान से लेकर जानवी कपूर भी हमें देखने को मिनेंगी और उमीर है कि यह कुछ अच्छा करते हुए न जा रहा है सैफ लिखान तो अच्छा ही करते हैं लेकिन जानवी कपूर से थोड़ी सी एक्सपेक्टिसन थोड़ी कम है लेकिन अगर इसमें जूनियर एंटिया मिन